कि अब है सब दो कि अब इस जब कैमेर कर जिकर होता तो सबस्ब्स पहले दिमाग में क्या खैलाता है कि वो कितने बड़े होगे कितने ज़ादा एक्विमेंट कितना चुब्य नहीं नढगा एक्विमेंट कितना समान मुगा कैम कितने बड़े बड़े होटे सूगाइस वीधिकली ऐसा कुछ भी नहीं ड़ी तो गाइस camera इतना छोटा है कि आप सोच भी नहीं सकते camera is small and compact जैसे कि आप देख पार रहे हैं बहुत ज़्यादा छोटा तो आज की discussion हमारी photography and cinematography के बारे में होगी तो चलिए शुरू करते हैं photography एक ऐसा profession है जिसमें आप खुद को बहतर तरीके से चानने लगते हो अगर आप एक अच्छे photographer हो तब आपकी photo आपके emotion को लोगों को अच्छे से समझा सकती है इसी के साथ photography और cinematography आपको nature के और करीब लेके जाती है इसी के साथ मैं आपके साथ एक quote share करना जाता हूँ The eye should learn to listen before its look आपका नजरिया ही आपकी creativity को दर्शाता है That's why you have to first learn and then visualize Time to time photography all be involving होती रहती है और इसी के साथ आपको नए नए गेर्स और टेक्निक्स के बारे में जानने को मिलता है इस प्रोफेशन की वजह से आप कुछ नए जगा एक्सप्लोर करते हो नए नए लोगों से मिलते हो नए नए एक्सपीरियेंस क्रेट करते हो जो की बहुती जादा अमेजिंग है करते हैं